नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल Sandeep study centre में। जैसा कि आप सबको पता है, मैंने कहा था बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत हम लोग samaveshi shiksha पे बात करेंगे। इसके पहले प्लान बनी थी कि हम लोग क्वेश्चंस लाएं, बट samaveshi shiksha जो inclusive education है, इस टॉपिक भी बहुत बड़ा है, ठीक है। इसमें एक चीज़ जुड़ जाता है, विशिष्ट बालक, इस वजह से टॉपिक बहुत बड़ा हो जाता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि पहले इसके हम लोग क्लास करें, चीज़ों को समझें, कंटेंट्स आपके पास हो, उसके बाद हम लोग इसके क्वेश्चन करें, तो आपको भी क्वेश्चंस के आंसर करने में आसानी होगी। तो आज हम लोग इसकी क्लास करेंगे, संपूर्ण क्लास करने की कोशिश करेंगे, देखते हैं कितने समय तक जाता है, ठीक, उसके हिसाब से, अन्यथा दो पार्ट में वीडियो आ सकती है। पॉइंट टू पॉइंट स्टार्ट करेंगे। पहला है samaveshi shiksha क्या है। समावेशन का अर्थ ही होता है शामिल करना, सभी को शामिल करना। और शिक्षा के अर्थ में होगा जो औसत बच्चा है, सामान्य बच्चा है, उसके साथ में जो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, उनको भी साथ में शामिल करना और किसी भी तरीके से, किसी भी दृष्टिकोण से, चाहे लैंगिक हो, बौद्धिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो, किसी भी दृष्टिकोण से बिना भेदभाव किए उन्हें एक छत के नीचे शिक्षा देना, ये होती है samaveshi shiksha. इसमें मैंने कुछ कुछ लिखे हैं जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं, एक बार पढ़ने की कोशिश करना। samaveshi shiksha विशिष्ट बालकों को सामान्य बालकों के साथ शिक्षा, मतलब samaveshi shiksha का जो अर्थ है विशिष्ट बालकों को सामान्य बालकों के साथ शिक्षा। अब ये विशिष्ट बालक क्या होते हैं? औसत बालक या सामान्य बालक उसे कहते हैं जो सभी के तरह सामान्य तरीके से वो सीखता है, चीज़ों को ग्रहण करता है, जिसकी आईक्यू लेवल 90 से 110 तक होती है, जिसकी बुद्धि बुद्धि लब्धि कितनी होती है, 90 से 110 तक होती है, इसको हम लोग सामान्य बच्चे कहते हैं। विशिष्ट बालक में दोनों प्रकार से बालक आते हैं, एक जो 90 से नीचे होते हैं और उसके बाद 110 के पार जाएं, इसको औसतन तो 120-25 लिया जाता है, जो प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं वो भी इसमें शामिल हो जाते हैं। किसमें? विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों में। याद रखना है आपको, सामान्य बच्चे या फिर औसत औसत वाले बच्चे, ठीक, और दूसरा विशिष्ट बालक, इस सभी को एक छत के नीचे हम लोग शिक्षा दें तो वो samaveshi shiksha कहलाती है। क्लियर है? तो विशिष्ट बालक के बारे में हम लोग जब आगे पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे समझ में आएगा कि कौन होते हैं, उनके बारे में कितने सारे क्वेश्चंस बनते हैं और क्या क्या डायमेंशंस पे आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट मैंने लिखा है सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, भाषाई, लैंगिक किसी भी प्रकार से बिना भेदभाव किए, यहाँ पे बीमा लिखा गया है, पढ़ना है ना, चीज़ों को आप सुनते रहें, बिना भेदभाव किए याद रखना सभी बालकों को एक ही छत के नीचे शिक्षा देना, इस samaveshi shiksha कहलाता है, ताकि सामान्य छात्र के साथ विशिष्ट आवश्यकता वाले छात्र को भी समान शिक्षा प्राप्ति के अवसर मिल सके। ठीक बात है। नेक्स्ट हम लोग देखें तो यहाँ पे मैंने छोटा सा लिखा है विशिष्ट बालक किसे कहते हैं, हालांकि इसके बारे में एक टॉपिक ही है, वहाँ आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, फिर भी एक बार पढ़ लें। शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक रूपेण सीखने एवं विकास की दृष्टि से सामान्य बालकों से भिन्न, इन्हें विशिष्ट बालक कहेंगे। आप देखेंगे कि भाई दिव्यांग लोग हैं, ठीक, जिनको दृष्टि दृष्टि दोष है, वाणी दोष है, ठीक, मूकबधिर हम लोग जिसको कहते हैं, तो इन्हें सहज महसूस करने के लिए, उनकी असहजता को दूर करने के लिए, जो दोनों में दूरियां बनी हुई है उसको मिटाने के लिए इस समावेशी शिक्षा को लाया जाता है। नेक्स्ट इसके बारे में हम लोग इतिहास देखने की कोशिश करते हैं। जून उन्नीस सौ चौरानवे में सलमानका विश्व सम्मेलन होता है। कहाँ पे होता है? स्पेन में। डायरेक्ट क्वेश्चन है कि कब हुआ? जून उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। कहाँ पे हुआ? सलमान का, सलमानका में हुआ। सलमानका एक जगह है स्पेन में। इसके पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो समावेशी शिक्षा की नींव है वो कहाँ से पड़ी। इसके पहले उन्नीस सौ नब्बे में एक सम्मेलन हुआ था, इसको भी याद रखिएगा। उन्नीस सौ नब्बे में कहाँ पे हुआ था? जोमिसियन, क्या है ये? जोमेसियन, इसको पूरा आप लिख लेंगे, है ना, जोमिसियन। ये कहाँ पे? थाईलैंड में, ठीक है, थाईलैंड। जोमिसिया विश्व सम्मेलन थाईलैंड कब हुआ था? उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। यहाँ पे समावेशी शिक्षा की नींव इसी सम्मेलन में रखी जाती है। अब इसके बाद जो अगला सम्मेलन होता है वो जून उन्नीस सौ चौरानवे में होता है। कहाँ पे होता है? सलमानका में होता है, स्पेन में, ठीक। स्पेशली यह सम्मेलन विशिष्ट बालकों के लिए था। इसमें यह निर्णय लिया गया कि इन्हें भी सामान्य बालकों के साथ शिक्षा दी जाए। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट है इसकी थीम क्या थी। विशेष शैक्षिक आवश्यकता वाले विशेष बालकों के लिए विश्व सम्मेलन, सुलभता व समता, ये इसकी थीम थी। ये आपको पूछा जा सकता है, तो याद रखना है। जो आप समावेशी शिक्षा देखते हो इसके इतिहास के बारे में, इसके नींव आप देखेंगे उन्नीस सौ नब्बे के जो मिशन विश्व सम्मेलन थाईलैंड में पड़ती है। उसके बाद अगले जो सम्मेलन होता है उन्नीस सौ चौरानवे में, जहाँ पे निर्णय लिया जाता है जो सामान्य बालकों हैं उनके साथ में साथ विशिष्ट आवश्यकता वाले बालक, ताकि वो आत्मनिर्भर बने और अन्य लोगों के साथ भी वो जीवन यापन अच्छे से कर सके। यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर हुई। और यहीं पे एक चीज़ और है, उन्नीस सौ चौरानवे के जो सलमान का विश्व सम्मेलन हुआ था के द्वारा जो है परिभाषा आई थी। इस परिभाषा को भी आपको याद रखना है। परिभाषा ये थी सामाजिक, आर्थिक, शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक, भाषाई या फिर इनमें से देखें किसी भी दृष्टिकोण से बिना किसी भेदभाव के, अच्छे से याद रखना, किसी भी आधार पे बिना किसी भेदभाव के सभी को एक साथ शिक्षा, ये उनके द्वारा परिभाषा आई थी। अब हम लोग कुछ कुछ और परिभाषाओं को देख लेते हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ये परिभाषा किनके द्वारा दी गई है। तो एनसीईआरटी की तरफ से एक परिभाषा और आती है, ये है कोई भी विद्यार्थी को शैक्षिक वातावरण में धर्म, जाति, लिंग, अच्छे से देखना, लिंग, समाज, परिवार आदि के आधार पर बिना किसी भेदभाव के विद्यालय में दाखिल देना समावेशी शिक्षा है। वहीं पे माइकल फिनग्रेस, इनका कहना है समावेशी शिक्षा मूल्यों, सिद्धांतों और अभ्यासों का एक समूह है जो सभी बालकों के लिए, चाहे वह विशिष्टता रखता हो या नहीं, प्रभावशाली व अर्थपूर्ण शिक्षा का खोज करता है। इसका मतलब भी वही है जो विशिष्ट बालक है, ठीक है, और सामान्य बालक है, प्रभावशाली शिक्षा से जोड़ा जाए।
अभी samaveshi shiksha की विशेषताएं क्या क्या हो सकती हैं, मैं कैसे क्वेश्चंस आते हैं दिखाऊंगा, सीटेट के क्वेश्चन दिखाऊंगा और अलग अलग जगहों क्वेश्चन दिखाऊंगा, और मैंने भी बनाए हैं, ठीक। तब आपको पता चलेगा कि जितने सारे कंटेंट्स हैं, जो आपके पास इतनी सारी इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं, इसको याद रखना कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं एक बार देखेंगे। samaveshi shiksha का संबंध शिक्षा ग्रहण करने योग्य सभी बालकों से है, चाहे वो पिछड़ा वर्ग से आता हो, चाहे उसकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो, चाहे उसकी सामाजिक स्थिति कमजोर हो। एक सामान्य बालक के साथ विशिष्ट बालक को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। सभी बालकों से इसका तात्पर्य है जो शिक्षा ग्रहण करने के योग्य है। क्लियर है। अगला है, samaveshi shiksha बालकों की शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, सामाजिक, सांस्कृतिक आदि के आधार पर उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, सृजनात्मक विकास के अवसर प्रदान करती है। सभी का मतलब एक ही है, सभी के लिए शिक्षा और सभी के लिए विद्यालय का प्रावधान करना। लेकिन अगली लाइन लिखी है, samaveshi shiksha में विविधता कोई समस्या नहीं। इसका अर्थ क्या होता है भाई? samaveshi shiksha है जिसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, जिसमें विविधता कैसे समस्या बन सकती है? कोई पिछड़े वर्ग से आ रहा है, कोई किसी कोई किसी समुदाय से आ रहा है, जाति आधार पे, परिवार, समाज, सामाजिक, आर्थिक, बौद्धिक, लैंगिक, ये सभी आधार पे जितनी भी विविधता है वो समस्या नहीं है, बल्कि यह बालकों को एक दूसरे से सीखने के अवसर प्रदान करती है, क्योंकि विविधता में ही एकता है। जितनी सारी विविधताएं हैं यही तो प्रेरित करेगी एक दूसरे से सीखने के लिए, एक दूसरे से बालक इसमें सीखेंगे। तो ये विशेषता है samaveshi shiksha की। इसके अतिरिक्त मैंने रखा है पृथक्करण के विरोधी है। इसका भी मतलब वही है जो आपने देखा कि समस्या नहीं है विविधता। पृथक्करण के विरोधी मतलब क्या है, हम लोग अलगाव के भाव से क्यों देखें, क्यों हम लोग पृथक भाव से देखें? कोई कोई स्टेयर चढ़ के नहीं आ पा रहा है, कोई सीढ़ी चढ़ के नहीं आ पा रहा है, ठीक, ऐसे बालक कोई कक्षा पे आ गया है, या फिर कोई अच्छे से बोल नहीं पा रहा है, कोई सुन नहीं पा रहा है, उनको क्यों पृथक करके हम लोग देखें? तो पृथक्करण के विरोधी है, इसको आपको याद रखना है। शिक्षा का समान अवसर, ठीक, ताकि विशिष्ट बालक भी अन्य लोगों की तरह आत्मनिर्भर रहकर जीवन यापन कर सके। अगली इसकी विशेषता सामान्य बालक एवं विशिष्ट बालक के मध्य स्वस्थ वातावरण का निर्माण करना, ताकि दोनों में कोई भेदभाव की भावना सामने ना आ पाए, सामने वाला असहज महसूस ना करे। विशिष्ट आवश्यकता वाला जो बालक है वो असहजता से बचे, सामान्य बालक जो है ऐसे बालकों के साथ सहयोग की भावना से अपना व्यवहार करे। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हुई। समाज में एक दूसरे के मध्य दूरी कम करना एवं सहयोग की भावना बढ़ाना, ये भी इसकी विशेषता हो जाती है। इसके अतिरिक्त और सारी विशेषताएं हो सकती हैं यदि आप कॉमन सेंस लगाएंगे एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस विकल्पों से बनती है और विकल्पों में आपको पहचानने आने चाहिए। इसके मूल भावनाओं के आप पकड़ेंगे, जितने भी यहाँ पे हम लोग जितने भी यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं, ये सभी चीज़ें आपको अच्छे से पकड़ में आएगी, तो आप विकल्पों से क्वेश्चंस हल करने लग जाएंगे और विकल्पों से ही बनती है। samaveshi shiksha की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके अतिरिक्त आप स्वयं से और पॉइंट्स निकालना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि जितनी विशेषताएं हैं उसको पूरा करना इसकी आवश्यकताएं हैं, ठीक है। फिर भी मैंने तीन चार पॉइंट रखा है। सामान्य मानसिक विकास हेतु, सही बात है। सामाजिक एकीकरण एवं शैक्षिक एकीकरण हेतु समानता की अनुपालना करने हेतु दूरियों को मिटाने हेतु, ठीक है, ये इसकी आवश्यकता हो जाती है। samaveshi shiksha का मूल उद्देश्य क्या है? विशेषताओं से आप अच्छे अच्छे पॉइंट्स उठा के अपने हिसाब से मूल उद्देश्य में बदल सकते हो, फिर भी मैंने रखा है, इसको अच्छे से देखना। समर्थ एवं असमर्थ बालकों को एक साथ सामान्य विद्यालय में शिक्षा देना, ये विशेषताओं में ही आपको समझ में आ गया होगा। आत्मनिर्भरता की भावना विकसित करना, मिलजुल कर रहने हेतु प्रेरित करना तथा दूसरे के कार्यों में सहयोग, समाज एकता बनाए रखने में योगदान देना। सभी बालकों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना ताकि कोई भी वंचित न रह पाए, कैसे भी बालक रहे, कैसे भी बालक रहे, किसी भी दृष्टिकोण से उस पर भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। किसी के लिए अलग विद्यालय की भी स्थापना हम लोग कर सकते हैं। हो सकता है किसी को कुछ भी दिखाई नहीं देता है, ठीक है, मान के चलते हैं किसी को कुछ भी दिखाई नहीं देता है, तो उनके लिए भाई अलग शिक्षा हो सकती है, अलग उनके लिए भाई अलग टेक्निक हो सकती है, ब्रेल लिपि का प्रयोग कर सकते हैं। सभी वर्गों में जागरूकता की भावना विकसित करना, प्रजातांत्रिक मूल्यों की स्थापना करना ताकि स्वतंत्रता, समानता, न्याय से जुड़ पाए। विभिन्न आवश्यकता वाले बालकों की आवश्यकता के अनुकूल शारीरिक एवं मनोवैज्ञानिक वातावरण का निर्माण करना, ये इनके उद्देश्य होते हैं। कहीं ना कहीं आप विशेषताओं से देखेंगे तो ये भी चीज़ें बन जाएगी। अब अगला है इसके सिद्धांत कौन कौन से होते हैं। samaveshi shiksha के सिद्धांत कौन से? प्रत्येक बालक को समान अवसर, याद रखना, भागीदारी तथा समान रूप से शिक्षा देना इसका मूल सिद्धांत है। निःशुल्क शिक्षा हो, बालक को स्वीकार अस्वीकार करने का विकल्प किसी विद्यालय में व्यवस्था नहीं है। स्वीकार अस्वीकार मतलब यही होता है कि भाई कोई अलग, अब कितने बार यही चीज़ें बताऊं, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। विशिष्ट बालकों को हीनता से ना देखना, अस्वीकरण की भावना से ना देखना, उन्हें अस्वीकार करने वाली ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो कोई भी स्वीकार अस्वीकार करने के विकल्प किसी भी विद्यालय में व्यवस्था, ठीक है, ये वाला व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। विशिष्ट बालकों को अतिरिक्त सहायता बिल्कुल दी जानी चाहिए। कोई बालक धीरे से सीख रहा है, है ना, धीरे से सीख रहा है, कोई बालक तेज़ी से सीख रहा है, या फिर कोई बालक ऐसा है जो सामान्य बुद्धि वाले या फिर सामान्य बालक हम लोग कह रहे हैं, उनसे सीखने में धीमा है, तो उनको अतिरिक्त सहायता बिल्कुल दी जानी चाहिए। उनके पाठ्यक्रम में दोहराव की जानी चाहिए, उनके लिए अतिरिक्त क्लास की व्यवस्था भी की जानी चाहिए, ठीक है। यही चीज़ लिखा है, विशिष्ट बालकों को अतिरिक्त सहायता दी जानी चाहिए। नियंत्रित वातावरण विकसित करना चाहिए, जहाँ तक संभव हो सभी बालकों को, फिर सभी बालकों की शिक्षा एक ही कक्षा में साथ में हो। माता पिता का भी सहयोग इसमें आवश्यक है। माता पिता भी अहम भूमिका इसमें निभा सकते हैं, अपने बच्चों को सहयोग कर सकते हैं ताकि samaveshi shiksha से वो भी लाभान्वित हो। samaveshi shiksha का लाभ किनको किनको होता है? बनता है samaveshi shiksha से लाभान्वित कौन होता है, कौन नहीं होता है। तो याद रखना, विशिष्ट बालक इसमें लाभान्वित होता है क्योंकि उसको शिक्षा मिल रही है, सामान्य बालकों के साथ रह के उनको अवसर मिल रहा है, इनको भी अपना एक्सपीरियंस हो रहा है सामान्य बालक को, ठीक है, वो एक दूसरे से मदद कर पा रहे हैं, सहयोग की भावना वो सीख पा रहे हैं, ये भी लाभान्वित होते हैं। अध्यापकों को भी होता है इस प्रकार से बच्चों को पढ़ाना, एक साथ पढ़ाना, उनके लिए अलग एक्सपीरियंस होता है। माता पिता को भी इसमें लाभ पहुंचता है, तो लाभान्वित माता पिता भी होते हैं क्योंकि उनके बच्चे पढ़ रहे हैं। यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हुई। तो ये रहा आपका समावेशी शिक्षा। अब इसके एक अगला जो टॉपिक आता है वो विशिष्ट बालकों को लेके आता है, जिसे सी डब्ल्यू एस एन भी कहा जाता है। एक बार यही क्वेश्चन आ गया था, सी डब्ल्यू एस एन इसका पूर्ण अर्थ क्या होता है? तो चाइल्ड विद स्पेशल नीड, विशेष आवश्यकताओं वाले बालक, इसको आपको याद रखना है। अर्थ होता है चाइल्ड विद स्पेशल नीड। इन्हें विशिष्ट बालक भी कहा जाता है। और ये कौन होते हैं? जो सामान्य नहीं है, ऐसे बालक जो बालकों की सामान्य समूह से कुछ अलग विशिष्टता रखता हो। विशिष्ट बालक किसे कहेंगे? ऐसे बालक जो सामान्य समूह के या फिर उससे, सामान्य समूह मतलब सामान्य बालकों से, ठीक है, कुछ अलग विशिष्टता रखता है। सीखने, समझने, सोचने, समायोजन करने आदि की योग्यता इनमें भिन्न होती है, क्योंकि ये अलग तरीके से सीखते हैं, इनके पास योग्यता अलग होती है। सामान्य बच्चों सामान्य बच्चों से इनकी योग्यता निम्न हो सकती है, तो इनकी भिन्नता के कारण ही अपने वातावरण के साथ अच्छे से एडजस्टमेंट नहीं कर पाते हैं। इसलिए ये आवश्यक होती है अन्य लोगों के साथ भी शिक्षा दी जाए, सामान्य बालक के साथ भी शिक्षा से जोड़ा जाना चाहिए, शिक्षा के मुख्य धारा से जोड़ा जाना चाहिए। विशिष्ट बालक को लेके क्रूर का कहना होता है, यहाँ पे याद रखना ये कुर्क नहीं है, क्रूरक है, ठीक है, क्या है? क्रूरक है, ठीक। ये जो आप देख रहे हैं, इनका कहना होता है बौद्धिक, शारीरिक, सामाजिक अथवा संवेगात्मक दृष्टि से सामान्य बालकों से अभिवृद्धि एवं विकास की दृष्टि से इतने भिन्न होते हैं कि नियमित विद्यालय कार्यक्रम में पूर्ण लाभ नहीं उठा सकते। तो विशिष्ट बालक कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा भिन्न होते हैं, इनकी योग्यताएं भिन्न होती है, शारीरिक दृष्टि से भिन्न होते हैं, बौद्धिक दृष्टि से भिन्न होते हैं। सामान्य बालकों की अपेक्षा आप देखेंगे कोई तीव्र सीख रहा है, ठीक है, कोई धीमा सीख रहा है। शारीरिक शारीरिक दृष्टिकोण से देखेंगे तो कोई मूक बधिर है, ठीक है, किसी को आंशिक दिखाई दे रहा है। ये सभी के दृष्टिकोण से सामान्य बालकों से इतने भिन्न हो जाते हैं कि उनके साथ रह के एक नियमित क्लास जो होती है, एक नियमित विद्यालय में जाके शिक्षा का पूर्ण लाभ या फिर विद्यालय कार्यक्रम का पूर्ण लाभ ये नहीं उठा पाते, असहज महसूस ये करते हैं। क्रो एंड क्रो की हम लोग परिभाषा देख लें, इसको एक बार सरसरी तौर पर पढ़ लेंगे। विशिष्ट प्रकार या विशिष्ट शब्द ऐसे गुणों या उस गुण को रखने वाले व्यक्ति पर लागू होता है जिसके कारण व्यक्ति अपने साथियों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है। अब विशिष्ट बालकों की विशेषताएं क्या-क्या हो सकती हैं? विशिष्ट बालक सामान्य या औसत बालकों से निश्चित रूप से काफी अलग एवं भिन्न होते हैं, ठीक है, बार-बार जिक्र हो चुका है। औसत बालकों से विशिष्ट बालकों की यह भिन्नता विकास की दोनों दिशाओं धनात्मक एवं ऋणात्मक में से किसी एक में हो सकती है। इसका मतलब यह है कि विशिष्ट बालक वो हो सकता है जो सामान्य बालक से या तो उच्च हो सकता है या फिर नीचे हो सकता है। मतलब सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि से उच्च बुद्धि लब्धि वाला हो जाए या फिर नीचे वाला हो जाए। मैंने कहा था दोनों को ही विशिष्ट बालक कहा जाएगा। उसी को ये चीज़ थोड़ा टेक्निकली फॉर्म में लिख दिया है। यही भिन्नता उन्हें अपने वातावरण के साथ समायोजन करने में कठिनता का सामना करवाती है, जैसे कि मैंने आपको इसके पहले आपको बताया था। अब हम लोग देखते हैं विशिष्ट बालकों के प्रकार कौन-कौन से हो सकती है। बौद्धिक रूप से देखें, बौद्धिक दृष्टिकोण से हम लोग देखें तो प्रतिभाशाली बालक आते हैं, मंद बुद्धि वाले बालक हो सकते हैं, एक अधिक प्रतिभाशाली हो सकता है, मंद बुद्धि वाला भी बालक हो सकता है, ये बौद्धिक दृष्टिकोण से होता है। वहीं पे शैक्षिक दृष्टिकोण से देखेंगे तो कोई तीव्र सीखेगा, किसी की सीखने की गति तीव्रता होगी या फिर तीव्र होगी, और वही पिछड़े बालक कहलाएगा जो धीमी गति से सीखता होगा। वहीं पर हम लोग शारीरिक दृष्टिकोण से देखें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। श्रवण दोष से ग्रसित होगा या फिर वो है ना कम सुनता होगा या फिर कोई सुनता ही नहीं होगा, ठीक। वहीं पे दृष्टि दोष ग्रसित होगा, मतलब कोई आंशिक देखता होगा या फिर किसी को दिखता ही नहीं होगा, ठीक है, ये भी विशिष्ट बालक के प्रकार में आ जाएंगे। वाणी दोष या फिर मूक बधिर बालक इसके अंतर्गत आएंगे। दिव्यांग बालक भी शारीरिक दृष्टिकोण से, ठीक है, विशिष्ट बालक की श्रेणी में आ जाएंगे। वहीं पे सामाजिक दृष्टिकोण से आप देखेंगे तो आपके पास तीन चार विशिष्ट बालक और आएंगे। एक समस्यागत बालक, ये हर कक्षा में होता है, ठीक, जो बार बार टोकने वाला, ठीक है, किसी को पेन से मारने वाला, कुछ करने वाला, तो ये समस्यागत बालक होते हैं। इसके भी कारण होते हैं, ठीक है। बाल अपराधी होता है, ये भी आप समझ पा रहे होंगे। यही नहीं होता है कि वो मर्डर कर दिया, इसके अनेक तरीके हो सकते हैं। हम लोग जब इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो और बताऊंगा। असमायोजित बालक हो सकता है, पिछड़ा वर्ग। तो पहला हम लोग शुरू करते हैं प्रतिभाशाली बालक, ये कौन होते हैं, अच्छे से पढ़ना। सामान्यतः ऐसे बालक को प्रवीण भी कहा जाता है। इनको क्या और कहते हैं, प्रवीण भी कहा जाता है, जिनकी बुद्धि लब्धि इतना 120 या इससे अधिक होती है। आप सामान्यतः इसको लेके चलेंगे, ठीक। लेकिन क्या सिर्फ जिसके पास बुद्धि लब्धि हाई है, ठीक है, सिर्फ वही प्रतिभाशील बालक कहलाएगा? ये पहले होता था ऐसे, लेकिन अब नहीं। अलग अलग सामाजिक क्षेत्रों में भी श्रेष्ठता हासिल होनी चाहिए, उन्हें प्रतिभाशील बच्चा कहा जाता है, ठीक है। अगले आपको परिभाषाओं में इस चीज़ और समझ में आएगा। जैसे टॉरेंस ने कहा है, वैसे बालक को प्रतिभाशील बालक कहा जाएगा या फिर कहा जाता है जो मानव के व्यवहार के किसी क्षेत्र में ऐसा उत्तम निष्पादन करता है जो समाज हेतु महत्वपूर्ण होता है। उसे समाज के अलग अलग क्षेत्रों में भी श्रेष्ठता हासिल होनी आवश्यक है। रिली एवं लेविस, इनका कहना है एक प्रतिभाशाली एवं प्रवीण बालक वह है जो बुद्धि सहित अन्य, उसके बाद बुद्धि लब्धि तो हो, बुद्धि तो हो, इसके साथ में अन्य सामाजिक क्षेत्रों में भी श्रेष्ठता प्राप्त करने की पर्याप्त क्षमता उसमें होनी चाहिए, पर्याप्त क्षमता वो रखता हो, तब वो क्या कहलाएगा, प्रतिभाशील बालक कहलाएगा। लेकिन क्वेश्चन आता है प्रतिभाशील बालक इसको पहचानने के संकेत क्या क्या हो सकते हैं, तो उनकी विशेषताएं आपको याद होनी चाहिए। लेकिन फिलहाल एक चीज़ और देखेंगे, बुद्धि लब्धि के आधार पर प्रतिभाशील बालक हम किसे कहते हैं। टर्मन इनके द्वारा कहना है, ये कहते हैं कि जिसकी आईक्यू लेवल भैया 140 हो या फिर उससे अधिक हो उसे प्रतिभाशील बालक कहा जाएगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टर्मन के द्वारा है ना कैसे परिभाषित किया गया है। वहीं पे बेंटले का कहना है जिसकी बुद्धि लब्धि 110 हो या फिर उससे अधिक हो। बुद्धि लब्धि समझ पा रहे हैं ना, इसको निकालते कैसे हैं जी हम लोग, I Q is equal to, ठीक है, M A upon C A into hundred, ऐसे निकालते हैं। पहले मैंने इसको बताया था, इसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया भी है, ठीक है। एम ए क्या होता है, मेंटल एज होता है, और सी ए क्या होता है, क्रोनोलॉजिकल एज, क्रोनोलॉजिकल एज या फिर इसको करेंट एज भी कहा जाता है। मतलब ये वास्तविक आयु होता है और मेंटल एज होता है आपकी मानसिक आयु। हो सकता है आपकी मानसिक आयु बारह साल की हो और आपकी वास्तविक आयु दस साल की हो, तो इस प्रकार से इंटू हंड्रेड कर देंगे तो आपकी बुद्धि लब्धि निकल जाएगी। तो वहीं पे हैक, इसका कहना है कि एक सौ पच्चीस या इससे अधिक हो उनको हम लोग प्रतिभाशील बच्चा कहेंगे, ठीक। लेकिन बुद्धि लब्धि के आधार पर एक चीज़ और आपको याद रखना है, किसी भी कक्षा में दो प्रतिशत बालक प्रतिभाशील होते हैं और ये आपको देखने को अपनी कक्षा में मिला भी होगा। यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर हुई। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा प्रतिभाशील जो हम लोग बच्चा पढ़ रहे हैं जिसके बारे में, बालक के बारे में, उसके बारे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है उसकी विशेषताएं। क्वेश्चन यहीं से आते हैं, उनकी विशेषताएं क्या-क्या हो सकती है। सामान्य बालकों की तुलना में व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान में अधिक सक्षम होते हैं। बिल्कुल भाई प्रतिभाशील है तो सामान्य बालकों से अधिक ही होगा, क्योंकि सामान्य बालक की जो आईक्यू लेवल है वो नब्बे से एक सौ दस है। अभी इसके एक सौ दस से एक सौ चालीस तक हम लोग ऐसे ही पढ़ रहे हैं और उसके प्लस होता है, ठीक। ये प्रतिभाशील होते हैं, बिल्कुल इसमें व्यक्तिगत समस्याओं के समाधान हेतु अधिक क्षमता विकसित होगी, ठीक। शारीरिक गठन आप देखेंगे और साथ में स्वास्थ्य के दृष्टिकोण देखेंगे तो अधिक उन्नत होते हैं, ये काफ़ी लोकप्रिय होते हैं। आपको पता है, आपके एक ग्रुप में देखेंगे तो कोई इंटेलिजेंट एक बॉय होता है, वो काफ़ी पॉपुलर होता है, उसके हर कोई दोस्त बनना चाहता है, समझ रहे हो। तो ये लोकप्रिय होता है। उपलब्धि प्राप्तांक भाई उसके नंबर्स तो आपको पता ही है बहुत ज़्यादा होते हैं। समाज के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण होता है, समाज के प्रति कभी भी इनकी दृष्टिकोण नकारात्मक नहीं होती, तटस्थ भी, तटस्थता भी ये नहीं रखते, ठीक है। सकारात्मक दृष्टिकोण ये रखते हैं। कार्य में तीव्रता होती है, आपको पता है भाई तेजी से काम करते हैं। विषय का ज्ञान गहनता मैंने लिखा है, विषय का इन्हें गहन ज्ञान होता है, किसी भी कार्य में अधिक ध्यान केंद्रित कर पाते हैं। आपको पता है बार बार रिपीटिशन से भी उब जाते हैं, बार बार ये रिपीट करने से भी उब जाते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका ध्यान इतनी अच्छी होती है, इतने अच्छे केंद्रित कर पाते हैं कि एक ही बार में चीज़ें इसमें, ठीक है, भाई इनमें बैठ जाती है। नेक्स्ट हम लोग इसके बारे में और देखें, जिज्ञासावादी होते हैं भाई, बिल्कुल जिज्ञासावादी का मतलब होता है ज्ञान, ठीक है, आप बोल सकते हो ज्ञान पिपासु, मतलब ज्ञान पाने की इच्छा, ज्ञान की इच्छा होती है इनमें। उद्देश्य केंद्रित होते हैं, किसी उद्देश्य को लेकर ही ये कार्य करते हैं, अनावश्यक कार्य से बचते हैं। सीखने के लिए तत्पर, सीखने की गति तीव्र होती है, समझाने की जरूरत है नहीं। आसानी से विभिन्न तथ्यों के बीच संबंध का प्रत्यक्षण करते हैं, मतलब आप किसी भी चीज़ों को बता रहे हो, विभिन्न संबंधों के बारे में बता रहे हो, तथ्यों के बारे में बता रहे हो, बीच के संबंधों को, ठीक है, बहुत जल्दी से पहचान पाते हैं, प्रत्यक्षण कर पाते हैं। अपने अलावा अन्य पाठ्यक्रम में भी रुचि दिखाते हैं। ऐसे बालक आप देखें कोई कोई होते हैं भाई पढ़ते रहेंगे छठवीं, ठीक है, और अन्य सिलेबस देखते रहेंगे सातवीं के, ठीक है। उसी प्रकार ये दूसरे कक्षा के सिलेबस में भी रुचि रखते हैं, अपने से आगे कक्षा के सिलेबस में भी ये रुचि रखते हैं। भाई प्रतिभाशील है यार, ठीक है, प्रवीण बालक है, प्रतिभाशील है, उसके आईक्यू लेवल बहुत ज़्यादा है। नियमों सिद्धांतों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने की प्रवृत्ति होती है, इसलिए कहते हैं कि इसमें विद्रोह की भावना होती है। नियमों सिद्धांतों, ये है तो ऐसा क्यों है, ऐसी भावना इसमें पाई जाती है। लेकिन कुछ नकारात्मक प्रवृत्तियाँ भी होती है, आप देखते होंगे, आप देखे भी होंगे, जैसे कि इसमें हस्तलेखन आप देखेंगे, ठीक है, लिखने में लापरवाह होते हैं, अधिक बल नहीं देते लिखने में। इनकी इनकी जो हैंड राइटिंग भी होती है बड़ा अजीब ही होती है, उनको उतना फर्क नहीं पड़ता कि हैंड राइटिंग कैसी है, लिख रहे हैं नहीं लिख रहे हैं, ठीक। इसमें दिमागी काम इसमें लोग ज़्यादा करते हैं, सीखने के लिए लालायित रहते हैं। संवेगात्मक बुद्धि उच्च होती है, अधिक कल्पनाशील होते हैं, अमूर्त चिंतन से जुड़ते हैं, व्यवहारिक ज्ञान अधिक होता है। अमूर्त चिंतन इसमें समझाने की जरूरत वाली चीज़ है, अमूर्त चिंतन, बाकी सब आपको समझ में आ गया होगा। अमूर्त चिंतन भाई जो चीज़ें नहीं दिख रही है उसके बारे में सोचना, कुछ थिंक है, और ये भी तथ्यों के आधार पर होता है। जैसे कि आपके पास कुछ चीज़ है तो अमूर्त चिंतन भी मूर्त चीज़ों से होती है, मतलब कुछ चीज़ों को आपने देखी, उसके बारे में आपने सोची, तो जो सोच रहा है, जो आपके दिमाग में चल रहा है वो आपको नहीं दिख रहा है, तो जो आपके दिमाग में चलता है वो दिखता है नहीं, वो कौन सी चिंतन हो गई, अमूर्त चिंतन हो गई। इस पर मैंने बहुत डिटेल में बात कर रखी है, यदि आप बाल मनोविज्ञान के सभी क्लासेस देखते आ रहे होंगे, एक एक लाइन को मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा है, ठीक है। ये टॉपिक बहुत बड़ा है तो मैं एक एक लाइन को थोड़ा जल्दी जल्दी करके आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक। बहरहाल टाइम भी आपके आधे घंटे प्लस हो चुके हैं, देखते हैं भाई ये लास्ट हम लोग देख लेते हैं, है ना, क्योंकि प्रतिभाशील बालक खत्म हो जाएगा। इसके बाद जितने और बालक हैं उसके बारे में एक पार्ट वीडियो में और ला दूंगा, फिर इसके क्वेश्चंस हम लोग साथ में देख लेंगे। तो आपके लिए जो आपके बीस इक्कीस पेज आपके पास जो पीडीएफ के फॉर्म में जाने वाली है, साथ में क्लास की मदद लेके आप इसको चीज़ों को याद करने की कोशिश करना। अब जो प्रतिभाशील बालक हम लोग पढ़ रहे हैं, इनके बारे में शिक्षा व्यवस्था क्या होनी चाहिए, ठीक। तो हम भाई इनके लिए अलग विद्यालय का निर्माण कर सकते हैं, विशिष्ट कक्षाएं का आयोजन कर सकते हैं। अब आप कहोगे कि भाई आप सर आप कह रहे हो सभी को एक साथ देना ये समावेशी शिक्षा है, लेकिन मैंने आपको ये भी तो कहा है कि भाई सभी को एक साथ शिक्षा देना है, फिर समावेशी का अर्थ सभी को शिक्षा, इसका मतलब यह नहीं है कि लगभग सभी को, ऐसा मैंने आपको कहा था, ठीक। भाई कोई ज़्यादा ही प्रतिभाशाली है या फिर कोई ज़्यादा ही आप देखेंगे जैसे मंदबुद्धि में होता है ना अलग अलग प्रकार से, मूढ़ बुद्धि, जड़ बुद्धि, ऐसा बच्चा है मंदबुद्धि मंदबुद्धि के अंतर्गत जो चीज़ों को सीख ही नहीं सकता है, उनको सिर्फ देखभाल करने की ज़रूरत है, उनको सिर्फ देखरेख करने की ज़रूरत है। अब उनके लिए क्या करोगे, उनको तो भी एक साथ बिठा के पढ़ाना संभव नहीं है। तो चीज़ों को समझना ये दो चीज़ों के लिए होता है जी, मतलब दो बालकों के लिए, एक एक तो प्रतिभाशील बालक हो, एक तो प्रतिभाशील बालक हो और दूसरा मंदबुद्धि हो। ये सामान्य बालकों के लिए विशिष्ट कक्षा नहीं होती, क्योंकि सामान्य बालक है बहुत सारे संख्या में होती हैं, वो एक कक्षा में पढ़ते हैं। साथ में हम लोग सभी को समावेशन करने की है ना कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन कुछ ज़्यादा ही है, उनके लिए विशिष्ट कक्षा का आयोजन किया जा सकता है, विशेष विद्यालय का आयोजन किया जा सकता है। बच्चों को विद्यालय में जल्दी प्रवेश दिया जा सकता है, पुस्तकालयों का सदुपयोग कर सकते हैं, प्रतियोगिता का आयोजन कर सकते हैं, शैक्षिक भ्रमण पर जा सकते हैं, अधिक पाठ्यक्रम की शिक्षा इनको कराई जा सकती है, क्योंकि सीखने की शक्ति बहुत ज़्यादा है इनके पास। ठीक है, तो ये तो रहा आपकी समावेशी शिक्षा पार्ट वन मैं कहूँगा, पार्ट टू हम लोग लेके और आएंगे, देखने की कोशिश करेंगे कि बाकी बच्चों के बारे में विशेषताएं क्या-क्या हो सकती हैं। ठीक है, उनको किस प्रकार से हम लोग पहचान सकते हैं, उनके बारे में शिक्षा की व्यवस्था क्या-क्या हो, साथ में हम लोग क्वेश्चंस भी देखेंगे किस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं और एग्जाम्स में पूछे भी गए हैं। लेकिन इसके लिए आपको रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे कॉन्फिडेंट मैं फील करता हूँ, जिससे एक कॉन्फिडेंस आता है कि भाई हाँ भाई आपके लिए तत्परता से वीडियो बनाई जाए। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो आपके लिए कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना। करना अच्छा, इसकी पीडीएफ इंपॉर्टेंट है, इसकी पीडीएफ ग्रुप में भेज दी जाएगी। ठीक है, ग्रुप का नाम रहेगा Sandeep study centre. Telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से जाके आप सीधे जुड़ सकते हो और इस पीडीएफ को आप आराम से वहां से देख सकते हो। अब मिलता हूँ इसकी अगली वीडियो, ठीक है, समावेशी कक्षा पार्ट टू के साथ। तक मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखना, अच्छे से पढ़ाई करना। बहुत बहुत धन्यवाद।